सभी को मेरा राम राम। आज हम वृत्त पे डिस्कस करते हैं कि वृत्त की मुख्य जो परिभाषा है वो कौन-कौन सी बनती है, जो कि परीक्षा में आ सकती है, कमीशन में, ड्राइंग कमीशन में आ सकती है और एट्थ और टेंथ क्लास के बच्चों के लिए भी ये वीडियो बहुत ही यूज़फुल रहेगा, क्योंकि उनके लिए परिभाषाएं आती है और उन्हें ये याद करनी बहुत ही ज़रूरी है। तो मुख्य जो परिभाषा है उसके ऊपर आज हम थोड़ा सा डिस्कस करते हैं, दृष्टि डालेंगे। तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं वृत्त। वृत्त किसे कहते हैं? तो वह समक्षेत्र जो गोल रेखा से घिरा हो उसे वृत्त कहते हैं। या इसकी एक परिभाषा बनती है कि वह समक्षेत्र जो गोल रेखा परिधि से घिरा हो, जो ये गोल रेखा होती है इसको हम परिधि कहते हैं। इसकी डेफिनेशन मैं आपको बाद में बताऊंगा, पर इसको जो गोल रेखा परिधि से घिरा हुआ हो उसको हम कहते हैं वृत्त। जैसे कि आप चित्र में देख सकते हैं ये हमारा वृत्त है और ये तो सभी को पता है कि इस तरह से वृत्त होता है और ये वृत्त की परिभाषा है। तो चलो अगली परिभाषा पे चलते हैं। अगला हमारा है केंद्र। जिस बिंदु से वृत्त या चाप खींचा जाए उसको केंद्र कहते हैं। जिस बिंदु से वृत्त या चाप खींची जाए उसको केंद्र कहते हैं। जैसे कि आप चित्र में देख रहे हैं, ये हमारा जो ए सेंटर जो दिया हुआ है, जहाँ पे ए आप देख रहे हैं, ये हमारा होता है केंद्र। और केंद्र हमेशा वृत्त की जो परिधि होती है उससे बिल्कुल समान दूरी पे होता है। कहीं से भी आप इसको नाप सकते हैं, ये बिल्कुल इक्वल होता है हर पॉइंट से, हर एक पॉइंट से ये बिल्कुल इक्वल होता है। अगला हमारा है परिधि। वृत्त की गोल रेखा को परिधि कहते हैं जो केंद्र से समान दूरी पर हो। तो ये हमारी परिधि है। मैंने पहले भी डेफिनेशन में बताया था कि गोल रेखा परिधि से घिरा हुआ वो वृत्त होता है और जो परिधि होती है वो हमेशा केंद्र से बिल्कुल समान दूरी पर होती है। ये मैंने केंद्र की परिभाषा में भी आपको बताया था और इसीलिए मैंने केंद्र की परिभाषा में थोड़ा जोर लगा के आपको बताया था। तो आप देख सकते हैं ये हमारी परिधि है, जो कलर्ड लाइन आपको दिख रही है, ये इसको, इस रेखा को हम कहते हैं परिधि, और इसके अंदर का जो क्षेत्र होता है वो हमारा होता है वृत्त। ये इसमें डिफरेंस आपने करना है कि जो परिधि है वो सिर्फ एक रेखा है और जो वृत्त है वो पूरा परिधि के साथ साथ जो अंदर का जो भाग है वो भी वृत्त में आता है। अगला हमारा है व्यास। व्यास किसे कहते हैं? वह रेखा जो वृत्त के केंद्र से निकलती हुई परिधि के दोनों ओर मिले उसको हम कहते हैं व्यास। जैसे कि आप चित्र में देख रहे हैं, ये जो रेखा आपकी आ रही है, एरो के निशान इसमें लगे हुए दोनों साइड, तो ये जो सेंटर से निकल रही है और दोनों साइड ये परिधि तक पहुंची हुई है, ये परिधि से बीच में नहीं रुकी हुई है, बिल्कुल परिधि तक ये गई हुई है, तो इसको हम कहते हैं व्यास।
अगला है अर्धव्यास या व्यास अर्ध, या इसको त्रिज्या भी हम कह सकते हैं। ये तीन तरह की परिभाषाएं इसकी बनती है और इसका एक ही आंसर आता है, वो है कि केंद्र से परिधि तक खींची गई सरल रेखा जो परिधि के एक और छुए को अर्धव्यास, व्यासार्ध या त्रिज्या कहते हैं। इसकी एक ही परिभाषा बनती है और तीन तरह से इसको पूछ सकते हैं। तो ये आप देख सकते हैं चित्र में, आप जैसे देख रहे हैं ये हमारा है अर्धव्यास है। ये सेंटर से एक ही साइड को परिधि तक छूता है, इसको हम कह सकते हैं व्यासार्ध या त्रिज्या या अर्धव्यास। ये हमारा ये सेंटर से एक ही साइड, किधर को भी राइट साइड या लेफ्ट साइड किधर को भी ये जा सकता है, पर ये वन साइड जो है वृत्त की चाप को, वृत्त की परिधि को जो है वो एक साइड से छुएगा। अगली परिभाषा हमारी है चाप। वृत्त की परिधि के किसी भाग को चाप कहते हैं जो अर्ध परिधि से कम हो। तो ये आप देख सकते हैं चित्र में, ये हमारी है चाप। जैसे ये सेंटर पूरा वृत्त बना हुआ है और सेंटर से ऊपर जहाँ पे ए और बी लिखा हुआ है, तो ये सिर्फ इतनी सी होती है चाप। और जो अर्ध परिधि होती है वो होती है व्यास से ऊपर की जो परिधि है वो सारी अर्ध परिधि उसको कहा जाता है। बट ये जो है सिर्फ छोटी सी अर्ध परिधि से भी कम भाग जो है उसको हम कहते हैं चाप। उसको हम अगर हम नीचे तक इस ए बी रेखा को लगाते हैं, अर्ध व्यास तक लगाएंगे तो वो अर्ध जो है ना क्या बोलते हैं, अर्ध परिधि बन जाएगा, इसलिए वो फिर चाप नहीं रहेगा। तो चाप जो है वो एक छोटा सा हिस्सा होता है परिधि का। अगला हमारा है जीवा। चाप के सिरे को मिलाने वाली रेखा को जीवा कहते हैं। तो आप इस परिभाषा में उसमें देखिए चित्र में कि चाप लगी हुई है, जैसे आप देख सकते हैं ये एसी चाप है और इसके सिरे को जो मिला रही रेखा है, जो एसी रेखा, एक तो आपके पास एसी चाप है, दूसरा आपके पास एसी एक रेखा है। तो जो ये रेखा है इस रेखा को हम कहते हैं जीवा। ये जो एसी रेखा है ये इसका नाम हम जीवा है और इसकी परिभाषा ये है कि चाप के सिरे को जो रेखा मिलाती है उसको हम जीवा कहते हैं। अगला है अर्धवृत्त, सेमी Circle. वृत्त के आधे भाग को जो व्यास और चाप से घिरा हो अर्धवृत्त कहते हैं। अब जो ये आप देख रहे हैं ये आपके पास ई जी जो रेखा आ रही है ये हमारे पास है व्यास, और इससे ऊपर का हिस्सा ले लो चाहे निचला ले लो, वो हमारा है अर्धवृत्त। ऊपर का हिस्सा भी आधा वृत्त है, निचला हिस्सा भी आधा वृत्त है, तो कोई सा भी एक हिस्सा जो है उसको हम कहेंगे अर्धवृत्त। अगला है द्वित्रिज्या। वृत्त का वह भाग जो चाप और दो अर्ध व्यासों से घिरा हो उसको द्वित्रिज्या कहते हैं। जैसे कि आप चित्र में देख रहे हैं ये हमारा वृत्त बना हुआ है और परिधि पे सेंटर से दो रेखाएं जा रही है, ये वैसे तो ये व्यास है या त्रिज्या है या अर्ध व्यास है, पर ये दो जा रहे हैं तो इसको हम कहेंगे द्वित्रिज्या। तो ये जो दोनों रेखा है इसको हम पढ़ा जाएगा द्वित्रिज्या, और इसको वृत्तखंड भी कह सकते हैं, बट ये अभी द्वित्रिज्या हम इसको कहेंगे। अगला हमारा है अवधा या वृत्तखंड। तो चाप और जीवा से घिरा हुआ क्षेत्र अवधा कहलाता है। अब आप देख सकते हैं चित्र में, देखिए ये जो आपके पास एक भाग दिख रहा है, जैसे ये वृत्त बना हुआ है और वृत्त के अंदर से जो ये चाप के सिरे को मिला रही रेखा है, ये रेखा जो है इसको हम त्रिज्या भी कह सकते हैं, बट इस रेखा से और चाप से घिरा हुआ जो क्षेत्र है, मतलब रेखा भी इंक्लूड है, चाप भी इंक्लूड है और अंदर का हिस्सा भी इंक्लूड है, उसको हम कहते हैं अवधा या वृत्तखंड। अगला हमारा है स्पर्श रेखा या स्पर्श बिंदु। इसकी परिभाषा है कि वृत्त की स्पर्श रेखा वह होती है जो वृत्त को ठीक एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करती है। इस बिंदु को स्पर्श रेखा या स्पर्श बिंदु कहते हैं। जैसे कि आप चित्र में देख रहे हैं, ये हमारे पास वृत्त बना हुआ है, पी वृत्त है और इसके ऊपर एक रेखा लगी हुई है, क्यू जो पॉइंट आया था, क्यू बिंदु था, क्यू बिंदु से एक रेखा लगी हुई है क्यू आर। तो ये जो रेखा है इस रेखा को हम कहते हैं स्पर्श रेखा, और जो क्यू पॉइंट है इसको हम कहेंगे स्पर्श बिंदु। तो इस तरह से हम इसको समझ सकते हैं कि स्पर्श रेखा और स्पर्श बिंदु को कैसे हम दर्शा सकते हैं, कैसे इसको हम समझ सकते हैं। अगला हमारा है सकेंद्र वृत्त। एक केंद्र वाले दो या दो से अधिक वृत्तों को सकेंद्र वृत्त कहते हैं। इसका अर्थ यह है कि एक ही सेंटर है और एक ही सेंटर से बहुत सारे आपने वृत्त खींच दिए, जैसे कि आप चित्र में देख रहे हैं तीन चार वृत्त लगा रखे, पर इनका सेंटर पॉइंट एक ही है, तो इसको हम कहेंगे सकेंद्र वृत्त, मतलब एक ही केंद्र से निकले हुए बहुत सारे वृत्त, इनको हम कहते हैं सकेंद्र वृत्त। अगला हमारा है भिन्न केंद्र वृत्त। यदि एक वृत्त के अंदर खींचे गए अनेक वृत्त जिनके केंद्र अलग-अलग हो, भिन्न केंद्र वृत्त कहते हैं। जैसे कि आप चित्र में देख रहे हैं, अभी एक बहुत बड़ा वृत्त बाहर लगा हुआ है, उसके अंदर फिर दूसरा, फिर तीसरा, इस तरह से फिर जिस कलर से ये बाहर का वृत्त लगा हुआ है उसी कलर से अंदर एक सेंटर इसका दिया हुआ है, फिर सेंटर दूसरा जो वृत्त है उसी कलर से एक अंदर एक सेंटर दिया हुआ है, फिर तीसरा वृत्त है तीसरे वृत्त के ही कलर से अंदर सेंटर दिया हुआ, इनके सेंटर अलग अलग है। मीन्स ये एक बड़े वृत्त के अंदर दो और वृत्त है, बट इनके केंद्र जो भिन्न है, अलग अलग है, तो इनको हम कहते हैं भिन्न केंद्र वृत्त। अगली हमारी परिभाषा है छेदिक रेखा।
वह रेखा जो वृत्त को
दो बिंदुओं पर काटती हुई बाहर निकल जाती है, उसको हम छेदिक रेखा कहते हैं। जैसे कि आप चित्र में देख रहे हैं, ये जो हमारी रेखा ए वृत्त बना हुआ है और इस वृत्त पे एक रेखा दोनों साइड को इसको काट रही है, ए और बी पॉइंट पे, और बाहर भी जा रही है। अगर ये यहीं तक रुकती तो इसकी परिभाषा कुछ और होती, बट ये दोनों साइड से बाहर को निकल रही तो इसको हम कहेंगे छेदिक रेखा, जो दोनों साइड से वृत्त को काट रही है। अगला हमारा है परिवृत्त। इसको आपने ध्यान से समझना है। वृत्त के शीर्षों में से गुजरा हुआ वृत्त परिवृत्त कहलाता है और इस परिवृत्त की त्रिज्या को परित्रिज्या कहते हैं। जैसे कि आप चित्र में देख रहे हैं, ये आपके पास एक Circle बना हुआ है और इसके अंदर एक त्रिभुज बनी हुई है। तो इस जो त्रिभुज को घेरा Circle है, इसको हम कहते हैं परिवृत्त। त्रिभुज के तीनों शीर्षों को घेर रहा है, इसको हम परिवृत्त कहते हैं। और इसमें से एक त्रिज्या निकल रही है, इसको हम कहते हैं परित्रिज्या। इस तरह से हम परिवृत्त को डिफाइन कर सकते हैं और ये परीक्षा में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। अगला हमारा है अंतःवृत्त या अंतःत्रिज्या। तो त्रिभुज की भुजाओं को स्पर्श करता हुआ वृत्त को त्रिभुज का अंतःवृत्त और इस अंतःवृत्त की त्रिज्या को अंतःत्रिज्या कहते हैं। जिसके आप चित्र में देख रहे हैं, बाहर से त्रिभुज बनी हुई है और त्रिभुज के अंदर एक वृत्त बना हुआ, इसको कहते हैं अंतर्वृत्त। त्रिभुज के अंदर का जो वृत्त है उसको हम कहते हैं अंतःवृत्त और इसमें से जो त्रिज्या निकल रही है, इस त्रिज्या को हम कहते हैं अंतःत्रिज्या। तो इस तरह से आज हमने बहुत सारी डेफिनेशंस पे थोड़ा डिस्कस किया और आगे भी इसी तरह की परिभाषाओं को समझने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, चैनल के साथ बने रहें और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जिन बच्चों को इसकी ज़रूरत है। कला के जितने भी बच्चे हैं जो अभी कमीशन की तैयारी कर रहे हैं या पढ़ाई कर रहे हैं, नाइन्थ, एट्थ और टेंथ के बच्चे हैं, खासकर एट्थ और टेंथ के लिए मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि उनके सिलेबस में वृत्त के बहुत सारे प्रश्न आते हैं। तो गुजारिश है कि उन बच्चों तक इस चैनल को ज़रूर पहुँचाएँ, शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को इसका फ़ायदा हो सके। Thanks for watching my channel drawing study.